हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं your new direction YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इक्यावन हजार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन पर लेटेस्ट अपडेट और बयालीस सौ नई TGT PGT शिक्षक भर्ती में विज्ञप्ति जारी हो चुकी है, उस पर आवेदन प्रक्रिया पर बड़ी अपडेट पर बात करेंगे। आठ हज़ार नए पदों पर भी आवेदन शुरू हो चुके हैं। इसके अलावा उन्नीस सौ अठारह पदों पर चयन बोर्ड ने एक और भर्ती की तैयारी कर ली है। इसके अलावा चार हज़ार नई Lekhpal भर्ती यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से उस पर भी बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले अपडेट पर बात करते हैं इक्यावन हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सरकार, शासन विभाग नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए एक बार फिर से सुचारू रूप से कार्य कर रहा है। हाल ही में अभी दो तरह की विज्ञप्ति जारी हुई, जहां पर शिक्षक छात्र अनुपात की गणना के लिए एक लेटर जारी हुआ। साथ में प्राथमिक विद्यालयों में कितने शिक्षक इस समय तैनात हैं और कितने शिक्षकों की आवश्यकता है, इसको लेकर भी कल एक नोटिस जारी हुआ। यहां पर कहीं न कहीं शिक्षकों की संख्या कितनी खाली है उत्तर प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों में, इसकी जानकारी बेसिक शिक्षा परिषद इकट्ठा करने में जुटे हुए हैं। और इसी के क्रम में कल कुछ छात्रों ने शिक्षा मित्रों को शिक्षक की गणना में शामिल ना किया जाए, क्योंकि पिछले एकात जो गणना हुई है उसमें शिक्षा मित्रों को भी शिक्षक का दर्जा देते हुए शिक्षक छात्र अनुपात लगाया गया था। इसको ऐसा ना किया जाए, इसको लेकर सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय में डीएलएड प्रशिक्षुओं ने एक ज्ञापन दिया और सचिव सर से अनुरोध किया कि आप शिक्षा मित्रों को शिक्षक छात्र अनुपात में शिक्षक तौर पर इनकी गणना न करें, क्योंकि आरटीई 2009 के तहत नई शिक्षा नीति के तहत ये उल्लंघन है। इस बार जो आप नया डेटा निकालें वो केवल शिक्षक और छात्र का हो, शिक्षा मित्रों का उसमें ऐड न किया जाए, ताकि शिक्षकों के रिक्त पदों की सही जानकारी मिल सके और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो रास्ता है वो प्रशस्त हो सके। जानकारी यह भी है कि तैयारियां चल रही हैं, इसी वर्ष आपको नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो देखने को मिलेगा। इसी क्रम में विभिन्न तरह का जो डेटा है, चाहे वो प्राथमिक विद्यालयों में हो चाहे उच्च प्राथमिक विद्यालयों में हो, वो एकत्रित किया जा रहा है। फिलहाल इस भर्ती पर हम लगातार नजर बनाए हुए हैं। जैसे ही कोई भी लेटेस्ट नोटिस या अपडेट आई हम आपको अपडेट करेंगे, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट पर और बात करते हैं बयालीस सौ नई TGT PGT शिक्षक भर्ती को लेकर। कल देर रात एक नोटिस जारी हुआ जो कि बहुत ही अच्छी अपडेट यहां पर देखने को मिली, क्योंकि जो विज्ञप्ति है वो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने जारी कर दी। हालांकि जो लाखों छात्र लंबे समय से प्रतीक्षारत थे वो बड़ी भर्ती का इंतजार कर रहे थे, लेकिन बड़ी भर्ती ना आकर केवल TGT PGT के 4200 पदों पर ही विज्ञापन जारी हुआ और आज 9/6/2022 से आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन आप W W dot U P S E S S B dot O R G की आधिकारिक वेबसाइट से जाकर आप जो भी चीज़ें हैं फुल नोटिफिकेशन को यहाँ से पढ़ पाएंगे। हमारा पिछला वीडियो देखकर भी जानकारी कर सकते हैं और आप इसके लिए आवेदन करें, क्योंकि अंतिम जो तिथि है वो अगले महीने की 9 तारीख यानी कि 9 जुलाई 2022 है फाइनल फॉर्म सबमिट करने की तारीख। उससे पहले आपको यह प्रक्रिया पूर्ण कर लेनी है। अगर आप इच्छुक हैं 4200 नई TGT PGT शिक्षक भर्ती में आवेदन करने के लिए तो आप तत्काल आज 12 बजे के बाद आवेदन जरूर करें। अब यहाँ पर आगे पदों की संख्या बढ़ेगी उस पर भी हम आपको जानकारी देंगे, क्योंकि चयन बोर्ड की तरफ से ऐसी सूचना दी गई है। अब अगली अपडेट पर बात करते हैं चयन बोर्ड की तरफ से ही एक अच्छी अपडेट को लेकर कि 1918 पदों पर एक और नई भर्ती की तैयारी हो चुकी है चयन बोर्ड की तरफ से। जी हाँ, अभी TGT PGT का तो विज्ञापन जारी ही हुआ है, लेकिन उसके अलावा एक और बड़ी भर्ती होने जा रही है। अब जो भर्ती है वो चयन बोर्ड की तरफ से प्रधानाचार्य भर्ती होने जा रही है। जहां क्योंकि प्रधानाचार्य भर्ती भी इसी में ऐड थी और इसका भी इंतजार छात्रों को लंबे समय से था। तो यहां पर देखिए, प्रधानाचार्य एवं प्रधानाध्यापक के 1918 पदों पर जो भर्ती का विज्ञापन है वो चयन बोर्ड यहां पर जारी करने वाला है। बोर्ड ने इन पदों का जो अधियाचन है वो प्राप्त कर लिया है। अब केवल प्रक्रिया शुरू करने के लिए शासन के निर्देश, दिशा निर्देश की आवश्यकता है, क्योंकि चयन बोर्ड ने जो रिक्त पदों का अधियाचन है वो एकत्रित करने के साथ एक प्रारूप बनाकर शासन को भेज दिया है। शासन से मंजूरी मिलने के बाद नई प्रधानाचार्य की जो भर्ती है वो चयन बोर्ड की तरफ से देखने को मिल जाएगी और ये हो सकता है आने वाले एक आध हफ्ते में, यानी कि इसी हफ्ते में आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जानकारी यही थी कि TGT PGT विज्ञापन के साथ ही प्रधानाचार्य के पदों की जो भर्ती का विज्ञापन है वो देखने को मिलेगा। तो TGT PGT का तो विज्ञापन आ गया, अब प्रधानाचार्य और प्रधानाध्यापक के 1918 पदों पर जल्द ही चयन बोर्ड की तरफ से आधिकारिक घोषणा होगी। हम उसकी भी अपडेट आपको तुरंत दे देंगे, योग्यता, उम्र सीमा सभी चीजें आपको बता देंगे। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट पर। अगर आप सरकारी नौकरी का इंतजार कर रहे हैं तो 8000 पदों पर भी ऑनलाइन आवेदन शुरू हुए हैं। जी हां, आप इन पर भी आवेदन करके सरकारी नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए कुछ खास योग्यता की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि IBPS में 8106 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। यहाँ पर जो पद है वो ऑफिसर स्केल के फर्स्ट के हैं, सेकंड के भी हैं, थर्ड के हैं और भी विभिन्न पदों के लिए अवसर यहाँ पर आपको दिया जा रहा है। अगर आपकी आयु 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच में है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। 1 जून 2022 से आपकी आयु की गणना की जाएगी। अगर यहाँ पर पात्रता की बात करें तो आपको मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कुछ विषय में बैचलर की डिग्री होनी चाहिए, कंप्यूटर का कुछ ज्ञान होना चाहिए और कुछ विभिन्न पदों के लिए अलग-अलग पात्रताएं यहाँ पर या कार्य अनुभव मांगे गए। उसके लिए आपको इसे आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। अगर चयन प्रक्रिया की बात करें तो चयन के लिए आपको प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, सिंगल परीक्षा का आयोजन में शामिल होना होगा। कुछ पदों के लिए इंटरव्यू भी बुलाया जाएगा, कुछ के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, स्वप्रमाणित फोटोकॉपी या इसके अलावा कुछ में कंप्यूटर टेस्ट भी हो सकते हैं। उनकी मुख्य परीक्षा में जो अंक प्राप्त होंगे उसके आधार पर आपका सिलेक्शन लिया जाएगा। अगर आप इच्छुक हैं तो तुरंत W W dot I B P S dot in की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं, पूरी जानकारी लें, वहां से आवेदन करें। शुल्क आपको अठा-, आठ सौ पचास रुपये का पे करना होगा और 27 जून 2022 से पहले आपको आवेदन कर लेना है, क्योंकि ये अंतिम तिथि है। इसके बाद आपको आवेदन करने का मौका नहीं मिलेगा। तो अगर आप योग्यता रखते हैं, नौकरी के इच्छुक हैं, तो आप तुरंत आवेदन करें। अब दोस्तों बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की तरफ और अंतिम अपडेट की तरफ। जी हाँ, यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से 4000 पदों पर नई Lekhpal भर्ती प्रक्रिया को यहां पर बड़ी मंजूरी देखने को मिल रही है। अभी हाल ही में 8000 पदों पर जो विज्ञापन है वो आया हुआ है, उसकी प्रक्रिया चल रही है, लेकिन उसके अलावा नया अधियाचन यहां पर प्राप्त किया गया है और नए अधियाचन में 4000 पदों पर नई Lekhpal भर्ती की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है, क्योंकि मुख्यमंत्री जी ने कहा ही था कि आने वाले 100 दिनों में जितने भी रिक्त पद हैं उनके अधियाचन प्राप्त कर लिए जाएं और उसी अधियाचन के क्रम में 4000 नए Lekhpal रिक्त पद और प्राप्त हो चुके हैं, जिसके लिए यूपी ट्रिपल एस सी ने तैयारी कर ली है। इन 4000 पदों को देखिए, आप यहां पर बताया गया है कि 4000 पदों के आसपास जो अधियाचन है वो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को दिया जा चुका है। इसके लिए तैयारियां शुरू कर दी गई। दोस्तों जानकारी ये है कि अभी जो हाल ही में यहां पर जुलाई तक यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से पीईटी 2022 का नोटिफिकेशन आने वाला है। उस परीक्षा और परिणाम के बाद आपको ये 4000 नई Lekhpal भर्ती का विज्ञापन देखने को मिलेगा। तो जो नई पीईटी आ रही है उसकी तैयारियों में जुट जाइए, उसको क्वालिफाई करिए, क्योंकि उसके बाद आपको एक और मौका मिलेगा Lekhpal भर्ती में शामिल होने के लिए। और इस बार पदों की संख्या आधी है, क्योंकि 4000 पदों पर विज्ञापन आएगा, इसकी जानकारी मिल चुकी है। तो इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट, ऐसी भर्तियों की जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।